राम काज किने बिनु मोहि कहाँ विश्राम। ये जो एक श्लोक है ना, ये श्लोक नहीं है भाई, ये ना एक ऊर्जा का स्रोत है करोड़ों हिंदुओं का। जैसे हनुमान जी जब सीता मैया को ढूंढने के लिए निकले थे ना, तब उन्होंने ये श्लोक बोला था कि भैया मैं विश्राम करूंगा ही नहीं जब तक मैं अपने प्रभु श्री राम के कार्य को संपन्न नहीं कर लेता, भैया सीता मैया तक अंगूठी नहीं पहुंचाता। तो बस वही सीन है जो हमारे ये इतने फ्रीडम फाइटर्स थे ना, जिन्होंने ये लड़ाई लड़ी है, ये बाईस जनवरी में जो प्राण प्रतिष्ठा हो रही है ना, रामलला विराजमान हो रहे हैं, ऐसे ही नहीं हो रहे हैं भैया। एक साल, दस साल, सौ साल का नहीं है ये संघर्ष, ये पाँच सौ साल से भी ज़्यादा का संघर्ष है। ना जाने कितने लोगों ने अपनी जान न्यौछावर करी है। उसमें से एक जो घटना थी वो थी कार सेवा। मतलब कार सेवक ने अपनी जान न्यौछावर करी थी भैया। कार सेवा जो थी ना, वो इतिहास के पन्नों में शौर्य दिवस के नाम से दर्ज हो चुकी है। और उस घटना ने तो हमारी राजनीति को हमेशा हमेशा के लिए बदल के रख दिया था।
छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे सुबह सवेरे साढ़े दस बजे के आसपास अयोध्या में मस्जिद के निकट ही राम मंदिर निर्माण के लिए एक सांकेतिक कार सेवा करने की घोषणा की गई थी। स्थानीय प्रशासन के अनुसार इस कार सेवा में भाग लेने के लिए देश भर से लगभग डेढ़ लाख लोग दो दिन पहले ही अयोध्या पहुंच गए थे।
हाय दोस्तों, welcome to the Ayodhya files chapter one. बाईस जनवरी का हम सबको बेसब्री से इंतजार है। बट चक्कर ये है ना कि जैसे मैं हूँ, मुझे भी ना कुछ कुछ चीज़ें क्लैरिटी नहीं थी, तो मैंने उसके बारे में पढ़ा, और तुम में से भी काफ़ी लोग होंगे, सबके सब खुश तो बहुत है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें ना हमें पता ही नहीं इतिहास के बारे में, है ना। तो उससे रिलेटेड मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, एक से दो वीडियोज ही रहेंगे, जिससे तुम्हें पता चलेगा कि भैया History क्या है। दोस्तों ये जो राम मंदिर है ना, इसको बनवाया किसने था? राम भगवान के जो बच्चे थे ना कुश, उन्होंने बनवाया था इस मंदिर को। तो जो बाबर था उसने अपने सेनापति को बोला, मीर को, कि इस राम मंदिर को तोड़ दो। पंद्रह सौ अट्ठाईस में बाबर ने अपने सेनापति मीर को बोला कि राम मंदिर को तोड़ दो। और सिर्फ राम मंदिर ही नहीं, बाबर ने, मुगलों ने पता नहीं कितने सारे जो हमारे मंदिर हैं उनको तोड़ा था, बट उसके बावजूद भी हमारे सनातन को खत्म नहीं कर पाए। नालंदा यूनिवर्सिटी पता है ना, छह महीने तक जलती रही थी, उसमें पता नहीं हमारे कितने सारे ग्रंथों को, वेदों को जला दिया। मतलब साइंटिस्ट आज भी जिन चीज़ों की मतलब वो कर रहे हैं ना रिसर्च वगैरह, और उनको जो चीज़ें पता लग रहा है वो वहां पर लिखी हुई थी भाई। एनीवे, उसके बावजूद भी मिटा नहीं पाए। तभी तो बहुत खुशी होती है कि पाँच सौ साल से भी ज्यादा का जो संघर्ष था वो आज पूरा हो रहा है बाईस जनवरी को। तो जो बाबर था उसने अपने सेनापति मीर को बोला कि राम मंदिर को तोड़ दो, और वहां पर ना फिर बाबरी मस्जिद बनाई गई, जिसको हम बाबरी मस्जिद बोलते हैं ना आज के टाइम। अच्छा, then उसके बाद कई सालों तक ना ये सिलसिला ऐसे चलता रहा। एंड then सत्रह सौ सत्रह में जयपुर के राजा जयसिंह मीर द्वितीय वो आते हैं और वो कोशिश करते हैं कि वो जो जगह है ना वो हिंदुओं के लिए बहुत पूजनीय है। तो उनको होता है कि यार वहां पर हिंदुओं के लिए पूजा करने का एक स्थान तो होना चाहिए, या उसके जो आसपास का स्थान है ना मस्जिद के, वो हिंदुओं का ही था, हिंदुओं का ही है, तो पूजा करने के लिए एक स्थान होना चाहिए। तो वो बहुत कोशिश करते हैं कि पूजा करने के लिए कोई जगह मिले, बट नहीं मिल पाती, सारे प्रयास विफल जा रहे हैं। बट समहाउ बहुत सारी मेहनत करने के बाद ना वो एक जगह ले लेते हैं, एक चबूतरा बनाते हैं प्रभु श्री राम का कि हाँ अब हिंदुओं के लिए भी एक पूजा स्थल मिल चुका है, प्रभु राम की वहां पे मूर्ति होती है कि हाँ एक चबूतरा बना दिया, यहाँ पर आओ पूजा करो। बहुत मेहनत के बाद होता है ये। पंद्रह सौ अट्ठाईस में जब बाबर ने राम मंदिर को तोड़ा था ना, तो उसका जो गुस्सा था फाइनली हिंदुओं के मन में वो फटता है अठारह सौ तेरह में। और वो ना जोर जोर से फिर भाई उनके अंदर का जो उबाल है वो फटता है और बोलते हैं भैया यहाँ पर मंदिर थी, मस्जिद बनाई गई है हमारे मंदिर को तोड़कर। तो जब इनका गुस्सा फटता है ना, तो वहां पे फैजाबाद का जो एक अंग्रेज अधिकारी था, फिर वो वहां पर जाके चेकिंग करता है मस्जिद में।
एंड then वो देखता है कि बात तो सही है, जो ढांचा है मंदिर जैसा दिख रहा है, मतलब अंदर कलाकृतियां थी ना जो दीवारों पर, वो भी देवी देवताओं की थी हमारे, तो वो वहां से क्लैरिटी मिल जाती है कि हाँ यार ये है तो मंदिर ही था भाई यहाँ पर। उसके बाद जो एक ब्रिटिश सर्वेयर था ना मार्टिन, उसकी भी ना एक रिपोर्ट आती है, वो सर्वे करके जाता है ना, तो उसकी जब रिपोर्ट आती है तो उसमें भी ये क्लैरिफाई हो जाता है कि जो मस्जिद है ना उसका जो पिलर है वो मंदिर का है। भाई जैसी ये खबर बाहर आती है उसके बाद तो जो कलेश मचता है भाई। फिर उसके बाद क्या होता है कि मस्जिद के अंदर एक जगह मिल जाती है कि भैया पूजा अलग जगह होगी और नमाज अलग जगह होगी, मतलब ऐसे में फिर एक जगह मिल जाती है अपन लोगों को। अठारह सौ तिरेपन ये वो साल था जहां मतलब फर्स्ट टाइम हिंदू और मुस्लिम दोनों के बीच में ना विवाद स्टार्ट हो गए। उसके बाद दो साल बाद अठारह सौ पचपन में मुसलमान तो अंदर जा रहा था मस्जिद के, लेकिन वो विवाद विवाद के बाद हिंदुओं की एंट्री बंद कर दी, जबकि हिंदुओं को भी जगह मिली थी वहां पर पूजा करने के लिए, बट नहीं। तो अठारह सौ पचपन में दो साल बाद मुसलमान ही जा रहा है, हिंदुओं को बंद कर दिया। बट then अठारह सौ अट्ठावन में कुछ ऐसा होता है जो चुम्मेश्वरी होता है, मतलब गजब होता है। निहंग सिंह फकीर साहब वो अपने पच्चीस साथियों को लेकर मस्जिद के अंदर घुस जाते हैं और कब्जा कर लेते हैं मस्जिद के ऊपर। एंड then वहां पर पूजा पाठ करते हैं और कोयले से बाहर बड़ा बड़ा जय श्री राम लिख देते हैं। एंड कितनी अच्छी बात है, मतलब पहले तो सब एक ही थे, आज के टाइम पर वो कनाडा में बैठे हुए बाहर के वो जो खालिस्तानी है कुछ दरार पैदा करी जा रहे हैं, ब्रेन वॉश करी जा रहे हैं, जबकि सब हिंदू सिख भाई भाई पुराने वाले देखो। उसके बाद अठारह सौ पिचासी में पहली बार ये जो विवाद होता है ना इसको कोर्ट में पहुंचाया जाता है, जिसमें निर्मोही अखाड़ा ना ये अपील करते हैं कि जो हम हिंदुओं के लिए वो चबूतरा दिया गया पूजा के लिए, उसकी प्रॉपर कंस्ट्रक्शन होनी चाहिए, अच्छे से बना कर दो हमको उसको। बट जो कोर्ट होती है ना वो उसके लिए भी मना कर देती है, भाई हमारा मंदिर था, तोड़ के मस्जिद बनाया सब कुछ, उसके बावजूद भी हम ही कोर्ट को बोल रहे हैं कि भैया वो चबूतरे को परमानेंट कंस्ट्रक्शन कर दो, उसकी पूजा करते हैं वहां पर, और उसके लिए भी मना कर दिया। तो सोचो हमारे देश में हमारे मंदिर बनाने के लिए हमें कितना कुछ सहना पड़ा, बुरा हाल है। तो उसके बाद अब टाइम आता है जब देश आजाद हो जाता है। अब हिंदू खुश, कहते हैं ले भाई ले ले, पहले ब्रिटिश का रास्ता उन्होंने नहीं भैया राम मंदिर बनने दिया, कोई दिक्कत नहीं है भैया, बहुत सह लिया, अब तो देश आजाद हो गया, अब तो हम स्वतंत्र है भाई, अब तो हम हमारे राम मंदिर लाएंगे भाई। ये गलत फहमी है, क्योंकि उसके बाद जो पार्टी आती है ना वो पार्टी भी ब्रिटिश और मुगल वाली ही थी, मुस्लिम सपोर्टिव पार्टी रही है हमेशा से कांग्रेस, तो उसने भी क्या ही सॉल्व करना था। तो सीन क्या होता है उसके बाद आ जाता है नाइनटीन फोर्टी सेवन में देश आज़ाद हुआ, हमें लगा भैया अब तो मरेगा मंदिर नहीं बना। उसके बाद आ जाती है बात नाइनटीन फोर्टी नाइन, दो साल बाद, तब कुछ ऐसा होता है जिसको देख के सारे के सारे हैरान हो जाते हैं। अचानक से मस्जिद के अंदर ना प्रभु राम की मूर्तियां प्रकट हो जाती हैं, घंटों की आवाज बजनी स्टार्ट हो जाती है, जिसको देखकर सारे मुस्लिम कहते हैं कि नहीं ये जो है हिंदुओं ने किया है। वहीं सारे के सारे हिंदू बोलते हैं कि नहीं भैया हमारे प्रभु राम ने खुद प्रकट हुए हैं, खुद जन्म लिया भैया वहां पर। खबर बहुत फैल जाती है, बहुत बड़ी खबर बन जाती है, ठीक है। उसके बाद ये पहुंच जाती है दिल्ली तक। एंड then उस टाइम पर जो थे हमारे पी एम थे पंडित जवाहरलाल नेहरू साहब, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला वहां के डी एम को, के के नायर को कि भैया इस विवाद को सॉल्व करो, जो भी है जैसा मस्जिद पहले था वैसा का वैसा ही कर दो, मूर्ति हटा दो। अब जो वहाँ के डी एम था ना के के नायर, उसको पता था कि भैया ना सिचुएशन खराब है, यहाँ पर बहुत भीड़ जमा हो रखी है, नहीं हो पाएगा। तो उन्होंने बोला नहीं हो पाएगा भैया। पंडित जवाहरलाल नेहरू साहब ने दोबारा बोला कि भैया हटा दो मूर्ति को, मस्जिद जैसा वैसा रहना दो, तुम देख रहे हो। बट स्टिल के के नायर ने मना कर दिया और इस्तीफा दे दिया कि नहीं भैया मैं तो ये काम नहीं करूंगा, जो गलत है सो गलत है। एंड then जाते जाते ना एक एडवाइस जरूर दी, कहा कि मूर्ति हटाने की कोशिश भी मत करना, अब पहले वाला सिस्टम खत्म हो चुका है, मूर्ति मत हटाना।
तो कहा कि ऐसा कर सकते हो तुम कि एक ना जाली लगा दो प्रभु राम की मूर्ति के आसपास ना जाली लगा दो, एंड then इस्तीफा दे दिया। और जो फिर जवाहरलाल नेहरू साहब थे उन्होंने फिर उनके एडवाइस को लिया और फिर जाली लगा दी। अब हमारी प्रभु राम जो थे वो जाली के अंदर थे। बताओ मतलब कितना सब कुछ सहने वाली बात होगी। अपनी जमीन पर अपने पुत्र ने जो मंदिर बनवाया था वहीं पर ये सब कुछ चले जा रहा है इतने सालों तक। ये बहुत गहरा विषय था, आस्था जुड़ी होती है। हमारे भगवान है, सो रोज सुबह शाम ना भाई पूजा करते हैं हम जिनकी, उनके साथ जब इतना सब कुछ होता है ना तो अच्छा नहीं लगता। अब टाइम आ जाता है नाइनटीन एटी का। अब बीजेपी पार्टी जो वो इस टाइम पर एक अच्छी खासी पॉलिटिकल पार्टी बन जाती है, ठीक है। और इन्होंने हमेशा से राम मंदिर का सपोर्ट किया था और इनके जो पॉलिटिकल एजेंडा होता है उनमें राम मंदिर का एजेंडा था, हमेशा से ही था। तो बीजेपी पार्टी जो है वो हमेशा से राम मंदिर का मुद्दा उठाती थी। वी एच पी पार्टी हो गई, आर आर एस, ये सब ना जी जान लगा देते थे मुद्दे को देश भर में उठाने के लिए। अब ये जो राम मंदिर की मांग थी ना पूरे देश में ना बहुत तेजी से फैल गई थी, जिस काफी लोगों को जागरूक कर दिया था इन लोगों ने, ठीक है। तो फिर बीजेपी ने क्या किया, एक प्लान बनाया कि नाइनटीन एटी फोर में हम एक रथ यात्रा निकालेंगे और वो वो भी जाती सक्सेसफुल। बट क्या हुआ कि उसी टाइम पे जो इंदिरा गांधी थी उनकी डेथ हो गई और देश में माहौल बहुत खराब हो गया भैया, इमरजेंसी भी लग गई, बहुत टेंशन का माहौल था देश के अंदर, तो फिर नहीं हो पाई। बट नाइनटीन नाइनटीन में इस यात्रा को निकाला जाता है और इस यात्रा को जो लीड करते हैं वो उस टाइम के बहुत बड़े लीडर थे, वो थे लाल कृष्ण आडवाणी जी, वो इसको लीड करते हैं। और ये यात्रा बहुत अच्छे से सफल होती है, बहुत सारे राम भक्त जुड़ते हैं भाई, लाखों की भीड़ में जुड़ते हैं। ये यात्रा सोमनाथ से अयोध्या तक निकाली जाती है। एंड then जब ये यात्रा बिहार के समस्तीपुर पहुंचती है ना, तो वहां पर उस टाइम पे लालू जी की सरकार होती है, तो वो क्या करते हैं, आडवाणी जी को गिरफ्तार कर लेते हैं, अरेस्ट कर लेते हैं। एंड इस टाइम पे ये जो वीडियो है इसमें तुम्हें साफ साफ नजर आ रहा होगा कि इस भीड़ में एक ऐसे कार्यकर्ता भी है जिसको पता नहीं था कि आने वाले टाइम में वो पूरे वर्ल्ड का सबसे पावरफुल नेता बनेगा। हाँ, नरेंद्र मोदी साहब। खैर जो हमारी यात्रा होती है वो अयोध्या पहुंच जाती है एंड जो कार सेवक होते हैं ना वो क्या करते हैं, जो ढांचा उसके ऊपर ध्वज फहरा देते हैं हमारा जय श्री राम का, क्या बात है। लेकिन उस टाइम पर जो थी यूपी में मुख्यमंत्री मुलायम सिंह जी की सरकार थी, तो उनको ना ये चीज़ अच्छी नहीं लगती और वो क्या करते हैं, गोलीबाजी स्टार्ट करा देते हैं, बताओ, जिसमें हजारों लोग मारे जाते हैं भैया, हजारों कार सेवक मारे जाते हैं। ये बहुत सैडेस्ट पार्ट है भाई राम मंदिर के लिए। फिर तुम बोल रहे हो कि खुशी क्यों नहीं होगी, मतलब लोगों ने अपनी जानें दी हैं भाई, जानें दी हैं लिटरली, फैमिलीज के कमाने वाले लोग थे वो, बच्चे थे, हर कोई मरा है। और ये सब इतना दर्दनाक था ना कि भैया तुम लोग सह नहीं पाओगे, बट ये बातें तुम्हें पता होनी चाहिए। खुश तो सारे के सारे हैं, अयोध्या में राम मंदिर बन रहा है, लेकिन एटलीस्ट तुम्हें पता होना चाहिए कि पीछे की History क्या है, तब तुम और ज्यादा हर्षोल्लास से मनाओगे भैया दिवाली, दीप जलाओ। इतने सारे कार सेवक ने अपनी जान दी थी भैया। इसके ऊपर मैं डेडिकेटेड एक वीडियो लेकर आऊंगा। इस वीडियो में बात नहीं करते कार सेवक कैसे हुई थी, क्या प्लानिंग प्लॉटिंग थी कार सेवक्स के बारे में, सब कुछ अच्छे से वीडियो बनाता हूँ नेक्स्ट, है ना। तो जो नए हैं वो subscribe कर देना चैनल को ताकि अगली वीडियो तक बने रहो। अब साल आता है नाइनटीन नाइंटी टू, सरकार थी बीजेपी की एंड कल्याण सिंह जी थी उस टाइम पे वहाँ के सी एम, जिनको ना कोर्ट ने पूरे पूरे आदेश दिए हुए थे कि भैया मस्जिद को कुछ नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर एक दिन ऐसा आता है भैया जिसको हम शौर्य दिवस के नाम से आज भी याद रखते हैं, छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, एक बज के पचपन मिनट पर पहली गुंबद को गिराया जाता है एंड then दोपहर के साढ़े तीन बजे दूसरी गुंबद को और शाम के पांच बजे तक तीनों गुंबदों को गिरा दिया जाता है फाइनली। अच्छा, तीनों गुंबदों को गिराने के बाद अगले डेढ़ घंटे के अंदर अंदर राष्ट्रपति शासन लग जाता है भैया, और जो हमारे कल्याण सिंह जी जो सी एम थे वो इस्तीफा दे देते हैं एंड वो ये पूरा का पूरा सुनिश्चित करते हैं कि भैया एक भी कार सेवक के ऊपर अगर गोली चल गई ना बहुत मारूंगा। वो बहुत अच्छा स्ट्रिक्टली वो दे देते हैं ऑर्डर कि भैया गोलियां नहीं चलनी चाहिए किसी भी कार सेवक के ऊपर, और वो खुशी खुशी अपनी कुर्सी छोड़ देते हैं। ऐसे ऐसे लोग हैं भाई जिन्होंने राम मंदिर में अपना अपना योगदान दिया है। रोकने वाले तो बहुत थे भैया, बहुतों ने कोशिश करी है, पिछले पाँच सौ सालों से ऐसे नहीं चले आ रहा है युद्ध। और तो हम तो कितनी प्यारी जनरेशन है भाई जो हमारे सामने सामने उद्घाटन होते हुए देखेंगे हम लोग। आगे चलकर केंद्र में आती है बी जे पी की सरकार और अटल बिहारी वाजपेयी जी बनते हैं हमारे पी एम, और फिर से राम मंदिर की जो मांग है वो तेज हो जाती है। आखिरकार ए एस आई को सर्वे करने का आदेश सा मिल जाता है। ए एस आई के सर्वे के बाद ये साफ हो जाता है कि वहां पर राम मंदिर ही था, और इसी वजह से हमारे देश पर कई हमले भी हुए, क्योंकि कुछ लोगों ने ये चीज पसंद नहीं आई थी। दो हज़ार पाँच में लश्कर तैयब के आतंकवादी राम मंदिर कॉम्प्लेक्स के ऊपर अटैक कर देते हैं। इतने सारे संघर्षों के बलिदानों के बाद फाइनली वाला दिन आ ही जाता है दो हज़ार उन्नीस, जब सुप्रीम कोर्ट ये ऑर्डर पास कर देता है कि भैया जो जमीन है वो राम मंदिर ट्रस्ट को ही दिया जाएगा। सो ये थी पूरी की पूरी कहानी, पूरी की पूरी History भैया। तो देख रहे हो तुम कितना सब कुछ सहा है, सौ साल का नहीं, दो सौ साल का नहीं भैया, पाँच सौ साल से ऊपर का संघर्ष है। कितने सारे वीरों ने बलिदान दिया तब जाकर ये वाला दिन देखने को मिल रहा है हम लोगों को। और कितने सारे राक्षसों ने अपने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया था सनातन को खत्म करने के लिए। इसके अलावा राम मंदिर ना बने, बट स्टिल देख लो आज हो रहा है। नेक्स्ट वीडियो तुम लोग पक्का देखना, क्योंकि उसमें मैं तुम्हें कार सेवक्स के बारे में बताऊंगा। इसके अलावा भी बहुत सारे जिन लोगों ने बहुत कुर्बानियां दी हैं, प्लानिंग प्लॉटिंग कैसे हुई है, और बहुत सारे राक्षसों के बारे में बताऊंगा जिन्होंने भैया अपने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया था और कुछ नहीं कर पाए थे। तो तुम्हें काफी मजा आएगा। अयोध्या फाइल्स का जो सेकंड चैप्टर होगा वो मिस मत करना, जल्दी डाल दूंगा। एंड subscribe कर दो अगर फर्स्ट टाइम आए हो। एंड बस बाईस जनवरी का इंतजार करो भैया।